Episode 2 की शुरुआत में हम देखते हैं कि कराकस में यूएस एम्बेसी तक पहुंचकर कैप्टन रैमोस खुद को सरेंडर कर देता है। वो यहाँ पनाह लेना चाहता है, बाहर उसे खतरा है। इसके बाद हम देखते हैं कि ग्रियर रायन को बोलता है कि कल तुम्हें यूएस के लिए वापस निकलना होगा, पर रायन बोलता है कि नहीं, मैं मोरेनो के कातिल का पता लगाए बगैर यहाँ से नहीं जाने वाला। तभी यहाँ का स्टेशन चीफ माइक नवंबर यहाँ पर आ जाता है। वो फिर रैमोस के बारे में बताता है कि रैमोस उस सिक्योरिटी डिटेल का इंचार्ज था जो आपको एयरपोर्ट तक एस्कॉर्ट कर रही थी। माइक बताता है कि रैमोस के बीवी बच्चों को मार दिया गया, इस पर अटैक हुआ, पर ये बच के भाग गया है। ये देश छोड़ना चाहता है, इसे वेनेजुएला की सरकार पे भरोसा नहीं है। रायन कहता है कि ये देश छोड़ना क्यों जा रहा है, तो माइक कहता है कि ये मोरेनो के कातिल को जानता है, इस वजह से ये कुछ लोगों के लिए खतरा है, इसलिए कुछ लोग इसे मारना चाहते हैं। रैमोस से पूछताछ होती है तो वो बताता है कि जब मैं हॉस्पिटल अपनी बीमार माँ से मिलने गया था तो एक यूरोपियन बंदा मुझसे मिला। वो जानता था कि मैं पुलिस वाला हूँ। उसने मुझे तीन हजार डॉलर दिए और फिर मैं आपके काफिले को ट्रैफिक सर्कल से अलग डाइवर्ट करके गलत रूट पे ले गया, पर मुझे नहीं पता था कि वो किसी को मारने वाले हैं। रायन ये सुनकर काफी गुस्सा होता है और रैमोस को बुरा भला बोलकर यहाँ से निकल जाता है। फिर ग्रियर अकेले में रायन से मिलता है तो रायन कहता है कि ये प्रेसिडेंट रीस का ही काम है। ग्रियर कहता है हम अल्मीटा का और सैटेलाइट का पता लगाने यहाँ पर आए थे, पर यहाँ इससे भी बड़ा कुछ और ही हो रहा है। हमें मिलकर काम करना होगा बड़ी होशियारी से। इसके बाद वेनेजुएला में जंगल का सीन दिखाया जाता है। कुछ लोग सो रहे हैं। ये लोग यहाँ के रेडिकल ग्रुप के लोग हैं। एक आदमी जब अपनी टंकी खाली करने जाता है तो वहां छुपा एक आदमी उस पर गन तान देता है और फिर यहाँ और छुपे हुए लोग भी निकल कर आके ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगते हैं, सबको मार डालते हैं, सिवाय दो के, उन्हें पकड़ लिया जाता है। फिर हमें फ्लोरिडा में जेफ मैटिस नाम का शख्स दिखाया जाता है। वो मार्कस बिशप नाम के आदमी से मिलता है। मार्कस के फादर नेवी में थे, मार्कस खुद भी आर्मी में था और दीवार मेडल और अवार्ड से भरी पड़ी थी। मार्कस कहता है कि काम की बात बताओ कि यहाँ क्यों आए हो, तो जेफ कहता है कि मुझे एक बोट ड्राइवर चाहिए, तुम बेस्ट हो और ऑफ द रिकॉर्ड हमें एक मिशन पे जाना है और हमें तुम्हारी जरूरत है। पर मार्कस साफ साफ मना कर देता है और यहाँ से जाने को कहता है। और जाते जाते जेफ अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल भी देता जाता है कि बाई चांस इरादा बदले तो जरूर मिलो, हम जल्दी ही निकलने वाले हैं। वहीं कराकस में रायन को सेनेटर चैपिन का कॉल आता है। चैपिन कहता है कि मुझे मोरेनो की डेथ का सुनकर काफी अफसोस हुआ, तुम ठीक हो, वापस लौट आओ। पर रायन कहता है कि मैं बिना इस केस के तह तक जाए वापस नहीं लौट के आ सकता। तो चैपिन कहता है कि रायन कैसी भी जरूरत हो मुझे कॉल करना, I am with you.
रायन फिर वहां पर पहुंच जाता है जहां एल्मीटा शिप खड़ा था और वर्कर की जैकेट और कैप पहनकर शिप में घुसकर छानबीन करने लगता है। तभी यहाँ पर एक गंजा आदमी आ जाता है और रायन से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो रायन कहता है कि दरअसल मैं रास्ता भटक गया हूँ। वो गंजा पहलवान जैक से आईडी मांगता है, पर तभी यहाँ पर लीना आ जाती है और इस सिचुएशन से निकालने के लिए जैक से कहती है कि तुम फिर से गलत शिप पे आ गए हो, ध्यान रखा करो यार। और गंजे से सॉरी बोलकर जैक को ले जाने लगती है, पर गंजा पहलवान फिर से आईडी की डिमांड करता है तो लीना उसे बड़े स्टाइल से कूट के बेहोश कर देती है और फिर ये दोनों यहाँ से भाग निकलते हैं। रायन लीना से कहता है कि कौन हो तुम, तुम मुझे फॉलो क्यों कर रही हो, तुम्हारी रियल आइडेंटिटी क्या है? तो लड़की कहती है कि मैं ली क्लेन हूँ, मैंने पहले रशियन खुफिया एजेंसी केएसके में काम किया है और फिलहाल मैं एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर हूँ। एक रिच जर्मन बिजनेसमैन गायब हो गया था, उसकी फैमिली गवर्नमेंट के पास गई पर सरकार ने हेल्प करने से मना कर दिया। वो बिजनेसमैन एक मिलिट्री कंसल्टेंट था ऑफिशियली, पर इलीगली वो हथियार सप्लाई करता था। तो जैक कहता है कि क्या प्रेसिडेंट रीस को? तो ली क्लीन कहती है कि हाँ। ली क्लीन रायन को बोलती है कि तुम रीस तक पहुंचो तो तुम मुझे मेरा वो बिजनेसमैन लौटा देना और उसके बदले मैं तुम्हें ये पेनड्राइव दे रही हूँ जिसके जरिए तुम्हें अपना पहला मूव लेने में हेल्प मिलेगी। इस पेनड्राइव में ली क्लेन ने जनरल उबारी और उसकी बीवी के बीच की कन्वर्सेशन को रिकॉर्ड कर लिया था। रायन इस रिकॉर्डिंग को ग्रियर और माइक को भी सुनाता है। ये समझ जाते हैं कि उबारी शुरुआत से बुरा नहीं था, वो फंसा हुआ था। अब उबारी को ब्लैकमेल करके रीस के खिलाफ यूज कर सकते हैं हम लोग। ग्रियर कहता है कि रायन ये रिकॉर्डिंग तुम्हें कहां से मिली? तो रायन ली क्लेन के बारे में बता देता है। माइक और ग्रियर उसे काफी क्रिटिसाइज करते हैं कि वो एक फॉरेन एजेंट से हेल्प ले रहा है, वो धोखा दे सकती है। पर एंड में माइक और ग्रियर जैक रायन के प्लान से एग्री हो जाते हैं। उबारी की जब मुलाकात रीस से होती है तो वो कहता है कि तुमने मोरेनो पर अटैक के बारे में मुझे पहले क्यों नहीं बताया, ये बहुत गलत हुआ और दुनिया हम पे आरोप लगा रही है। तो रीस कहता है कि हम पर नहीं, मुझ पे, मुझ पे आरोप लगाए जा रहे हैं। जब असली किलर्स को ठिकाने लगाया जाएगा तो सबके मुंह बंद हो जाएंगे। उबारी कहता है वो तो ठीक है, पर रेमोस ने यूएस एम्बेसी जाकर पनाह ले ली है और उसने अपना मुंह खोल दिया है। और रीस ये जानकर काफी चिंतित होता है। इसके बाद हमें रीस का सिक्योरिटी इंचार्ज बेस्टोस दिखाया जाता है। इसी ने वहां जंगल में कुछ इंसर्जेंट्स को मार के दो को पकड़ लिया था और अब टॉर्चर करके इनसे फोर्सफुली कन्फेशन पर साइन करवा रहा है, जिसमें ये लिखा था कि इन लोगों ने ही मोरेनो को मारा है और यही जिम्मेदार हैं उस अटैक के लिए। फिर हम बेस्टोस को देखते हैं, रास्ते में उसकी गाड़ी खराब हो जाती है तो वो मैकेनिक को बुलाता है। मैकेनिक गाड़ी को इंस्पेक्ट करके कहता है कि तुम्हारी गाड़ी को टो करके गैराज तक ले जाना पड़ेगा, वहीं सही होगी ये।
ये दोनों गैराज पहुंच जाते हैं। मैकेनिक बेस्टोस को ऑफिस में वेट करने को बोलता है, पर ऑफिस में तो माइक, ग्रियर और रायन पहले से मौजूद थे। ये सब बेस्टोस पर गन तान देते हैं। ये पूरी इन्हीं की ही सेटिंग थी। माइक बेस्टोस के साथ सेल्फी भी लेता है, यह बोलकर कि कभी जरूरत पड़ी तो इसे बकरा बना सकते हैं। रायन बेस्टोस को उस रिकॉर्डिंग को सुनाता है और कहता है कि मिस्टर बेस्टोस, आप रीस के सिक्योरिटी के हेड हैं, ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काम की है, उबारी से अलर्ट रही है। और ये बात बताकर बेस्टोस को जाने दिया जाता है। असल में इन लोगों का ये प्लान था कि रीस के मन में उबारी के लिए डाउट क्रिएट करना। रीस उबारी के खिलाफ कार्रवाई अगर करना चाहे तो उबारी को प्रोटेक्शन देने के बहाने ये लोग उबारी को रीस के खिलाफ यूज कर सकते हैं। इसके बाद ली क्लेन जब होटल रूम में रायन से मिलती है तो वो पूछती है कि उस टेप को यूज किया क्या, तो रायन बेस्टोस वाली बात बता देता है। वो उसे एक ड्रिंक भी देता है और इस ग्लास के बॉटम में वो बग पड़ा था जो ली क्लेन ने यहाँ रूम में पिछली मीटिंग के दौरान चुपके से प्लांट कर दिया था। रायन को अब इस लेडी की असलियत पता है। इसका रियल नेम हैरी बोमैन है और इसका खोया हुआ वो जर्मन मैन भी बीएनडी से है। बीएनडी दरअसल जर्मनी की एक खुफिया एजेंसी है। जैक कहता है कि मुझे सच जानना है। हैरियट बताती है कि उस आदमी का नाम मैक्स शैंकल है, वो दो महीने पहले गायब हुआ था। बीएनडी ने मुझे मौका दिया कि मैं शैंकल को ढूंढकर उसे वापस बीएनडी ले आऊं, वो भी जिंदा। रायन पूछता है कि शैंकल कराकस में क्या करने आया है, तो हैरियट कहती है कि मुझे नहीं पता। रायन पूछता है कि होटल बार में तुम मुझ पर नजर क्यों रख रही थी, तो हैरियट बताती है कि जब मुझे पता चला कि तुम लोग रीस से मिले तो मुझे एहसास हुआ कि यहाँ कुछ बड़ा होने वाला है। तो रायन कहता है कि अगर तुम्हें पता था कि मैं सीआईए के लिए काम करता हूँ तो तुम मुझे डायरेक्टली भी अप्रोच कर सकती थी, सीआईए पूरी हेल्प करती। पर हैरियट कहती है कि मुझे ऊपर से ऐसे ऑर्डर मिले थे कि इसे सीआईए के साथ जॉइंट ऑपरेशन नहीं बनाना है, अदरवाइज शैंकल मारा जा सकता है, वो हमें जिंदा चाहिए। तो रायन कहता है कि चलो ठीक है, मिलकर काम करते हैं और शैंकल को जिंदा पकड़ते हैं। वहीं यूएस में जेफ मैटिस बिशप को फिर से मिलता है और पैसे ऑफर करता है कि मिशन में हमारे साथ चलो, पर बिशप ऑफर ठुकरा देता है। तो जाते जाते जेफ कहता है कि मार्कस, तुमने देश के लिए बहुत कुछ किया है और देश को फिर से तुम्हारी जरूरत है, तुम भी अपने डैड की तरह महान बन सकते हो, तो फिर से सोच लो। हम सुबह छह बजे निकल रहे हैं, आ जाना टाइम पे। वहीं लीजा रायन और ग्रियर को इन्फॉर्म करती है कि प्रेसिडेंट रीस ने हमें मिलने के लिए बुलाया है, पता नहीं क्या बात हो सकती है, पर कोई भी गड़बड़ मत करना, मीटिंग शांति से होनी चाहिए। और ये लोग रीस से मिलने पहुंच जाते हैं। रीस कहता है कि मुझे सेनेटर की मौत का काफी अफसोस है, मगर एक गुड न्यूज़ है मेरे पास कि हमने आरोपियों को सजा दिलवा दी है, दो जिंदा बच गए हैं और उन्होंने अपना जुर्म भी कबूल लिया है। पर रायन इसे कन्विंस्ड नहीं है। वो जाते जाते रीस से कहता है कि मुझे पता है कि तूने ही मोरेनो को मरवाया है।
जाते जाते रायन बेस्टोस के आर्म को कस के दबा देता है। जैक देखता है बेस्टोस का लेफ्ट आर्म जख्मी है। इसके बाद जैक रायन माइक से कॉल पर पूछता है कि कैप्टन रेमोस की फैमिली के किलर को उसके डॉगी ने बाइट किया था ना, तो किलर का कौन सा हाथ इंजर्ड था? माइक कहता है कि लेफ्ट। रायन समझ जाता है कि बेस्टोस ही वो किलर है। माइक जब रेमोस से मिलता है तो उसे पता चलता है कि सेल में रेमोस मर चुका है। वहीं रायन जब अपने रूम में पहुंचता है तो वहां एक नकाबपोश उस पर हमला कर देता है और वो रायन की हालत काफी खराब कर देता है। रायन एक चाकू से उसे इंजर्ड कर देता है और चाकू को उसकी आंख में घुसाकर हिम्मत करके ग्रियर को आवाज लगा देता है। ग्रियर जब यहाँ पर आता है तो वो हमलावर भाग जाता है। ग्रियर उसका पीछा करता है, पर थोड़ी ही देर में अपने मोटो की हवा खराब हो जाती है। वो थक कर बैठ जाता है, बेचारा हार्ट पेशेंट जो है, और अब वो हमलावर यहाँ से भाग चुका था। इसके बाद रायन हैरियट को शैंकल का स्केच दिखाकर कहता है, यही मैक्स है ना? हैरियट बोलती है कि हाँ। तो रायन उस पर गन पॉइंट करके कहता है कि मुझे सच सच बताओ। तो हैरियट बताती है कि मैं और मैक्स अफगानिस्तान में साथ में पोस्टेड थे, मुझसे कुछ गड़बड़ हो गई तो सारा इल्जाम मैक्स ने अपने ऊपर ले लिया, मगर उसके बाद सुपीरियर्स ने हमारा डिमोशन करके हमें बीएनडी में डाल दिया, पर फिर शैंकल गायब हो गया। रायन कहता है कि वो कहाँ गया, वो लोगों को पैसे के लिए मार रहा है, तुम्हें सब पता था पर तुमने कुछ नहीं बताया। रायन पूछता है कि मैक्स अभी कहाँ पर है, तो हैरियट कहती है कि पता नहीं। रायन कहता है कि हैरियट, मुझे तुम पर जरा भी भरोसा नहीं है और अब मैं अकेले ही उसे ढूंढ लूंगा। और इसी सीन के साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है। Thanks for watching.